दोस्तों, अगर आप एक स्टूडेंट है, आप एक एंटरप्रेन्योर है, आप एक बिजनेसमैन है, आपके पास दोस्तों कोई फिजिकल प्रोडक्ट है, आप उस प्रोडक्ट को ऑनलाइन बेचना चाहते हैं, या फिर दोस्तों आप एक स्टूडेंट हैं और आप अपना एक ecommerce business लॉन्च करना चाहते हैं और उसके लिए दोस्तों आप एक ecommerce website को बनाना सीखना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों आप उसमें कोई पैसा खर्च नहीं करना चाहते, तो आज का ये वाला वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राहुल, मैं हूं एक digital marketing expert, founder of Voxmediasolutions.com and आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा कि आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लॉन्च करने के लिए एक free Ecommerce website को कैसे बना सकते हैं, वो भी अगले 10 से 20 मिनट में। देखिए दोस्तों, आज का ये वाला वीडियो मैं चार स्टेप में कंप्लीट करने वाला हूं। सबसे पहले स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लॉन्च करना चाहते हैं और अपने प्रोडक्ट को आप ऑनलाइन बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले आप कौन से प्लेटफॉर्म के ऊपर अपनी एक free website को बना सकते हैं। दूसरे स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपना Free Ecommerce Website बनाना चाहते हैं तो उसके लिए free डोमेन नेम और free होस्टिंग को कैसे चूज करेंगे। और तीसरे स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका कोई भी फिजिकल प्रोडक्ट है और उसको आप ऑनलाइन वेबसाइट बना के लॉन्च करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक free टेम्पलेट या एक free थीम को कैसे चूज करेंगे। और लास्ट स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो भी प्रोडक्ट है आप उसको ऑनलाइन बेचना चाहते हैं तो उसके लिए एक free website को कैसे डिजाइन कर सकते हैं, वो भी अगले 15 से 20 मिनट में। तो अगर आप भी दोस्तों एक एंटरप्रेन्योर है, एक बिजनेसमैन है या फिर एक स्टूडेंट है, आप भी अपने प्रोडक्ट को ऑनलाइन बेचना चाहते हैं और उसके लिए एक Free Ecommerce Website को बनाना सीखना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी दोस्तों से करना चाहूंगा, अगर आपको लगता है कि वीडियो आपके लिए काम का है तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना एंड अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करना। तो चलिए दोस्तों अब शुरुआत करते हैं वीडियो की और अब सीखते हैं स्टेप बाय स्टेप एक ecommerce website को बनाना।
ओके, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं अपने लैपटॉप पीसी पे आ चुका हूँ एंड अब मैं आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा इन फोर स्टेप्स कि आप अपना खुद का ecommerce business अगर आप लॉन्च करना चाहते हैं विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट तो आप उसके लिए एक free website को कैसे डिजाइन करेंगे इन नेक्स्ट 10 टू 15 मिनट्स। उसमें मैं आपको ऑल चीजें बताऊंगा कि free डोमेन नेम कैसे लेंगे, होस्टिंग कैसे लेंगे, थीम कैसे चूज करेंगे एंड ऑल सारी चीजें मैं आपको क्लियर करूंगा इन दिस वीडियो, राइट।
सबसे पहले तो देखिए दोस्तों, आपको एक प्रूफ दिखा देता हूं जो आपके लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहां पे देख सकते हैं अभी आपके सामने एक वेबसाइट खुली हुई है एंड मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये एक ecommerce website है जिसमें आप यहाँ पे इसका लोगो देख सकते हैं, सर्च वाला कॉलम देख सकते हैं, ऊपर आप देख सकते हैं आपके सामने पूरा हेडर मेन्यू है और यहाँ पे साइड में आपको देखिए लॉग इन ऑप्शन है, कार्ट ऑप्शन है, नीचे स्लाइडर है एंड बाकी सारी चीजें देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं बेस्ट सेलर कैटेगरीज हैं एंड नीचे देख सकते हैं शॉप बाय कैटेगरीज ऑप्शन हैं एंड uh, नीचे भी आपके पास प्रोडक्ट स्लाइडर है और नीचे अगर आप देखेंगे तो लोगोज हैं। काफी सारा अट्रैक्टिव ये वाला जो टेम्पलेट है या ये वाली जो वेबसाइट है वो आप देख रहे होंगे। एंड मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये वाली जो वेबसाइट आप देख रहे हैं ना, ये कोई पेड वेबसाइट नहीं है, ये एक free website है जिसको आप बना सकते हैं बड़ी आसानी से, ठीक है। एंड ये एक ecommerce website है जिसको आप बना सकते हो और इस वेबसाइट के ऊपर आप अपना ecommerce business भी बहुत आसानी से लॉन्च कर सकते हो, ठीक है। अब ये कौन से प्लेटफॉर्म पे है, कैसे बनानी है आपको स्टेप बाय स्टेप, वो मैं आपको सारी जानकारी दे देता हूं। तो सबसे पहले तो देखिए दोस्तों, आपको पहले स्टेप की तरफ लेके चलता हूं एंड पहला स्टेप रहेगा हमारा कि हम एक ऐसा प्लेटफॉर्म चूज करेंगे जिसके ऊपर हम बड़ी आसानी से एक free website बना सकते हैं ई कॉमर्स की एंड हमारा बिजनेस उसके ऊपर लॉन्च कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले करना क्या है, गूगल में जाना है एंड यहाँ पे आपको टाइप करना है free e commerce website. Simply यहाँ पे टाइप करना है free e commerce website, search button पे क्लिक करना है एंड जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको एक वेबसाइट दिखेगी दोस्तों या एक प्लेटफॉर्म दिखेगा और ये है दोस्तों विक्स डॉट कॉम। तो सिंपली देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे लिंक दिखेगी build an e commerce website, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने विक्स डॉट कॉम ओपन हो चुका है। अगर आप विक्स डॉट कॉम के बारे में नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप काफी सारे स्टोर्स या वेबसाइट्स वगैरह फ्री में क्रिएट कर सकते हैं। बट मैं आपको कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, मैं आपको सिर्फ नॉर्मली यहां पे इसके बारे में जानकारी दे रहा हूं। अब देखिए दोस्तों, विक्स ई कॉमर्स वाला जो है पेज आपके सामने खुल जाएगा, जिसमें आपको नीचे यहाँ पे दिख रहा है देखिए क्रिएट योर स्टोर एंड नीचे आप देख सकते हैं start selling immediately, grow without limits and यहाँ पे देख सकते हैं क्रिएट योर स्टोर, एक यहाँ पे आपको, आपको बटन दिख रहा होगा। नीचे आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे कुछ कैटेगरीज दिख रही है एंड ई कॉमर्स के टेम्पलेट्स दिख रहे हैं जिनको आप चूज कर सकते हैं। लाइक like, अगर आप कोई फैशन बिजनेस लॉन्च करना चाहते हैं ई कॉमर्स में तो फैशन टेम्पलेट्स को चूज कर सकते हैं एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में चूज करना चाहते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स चूज कर सकते हैं। होम डेकोर में आपका कोई बिजनेस है तो उस कैटेगरी की भी आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। फाइनली यहाँ पे ब्यूटी का ऑप्शन भी आप देख सकते हैं, ब्यूटी में भी काफी सारे टेम्पलेट्स आपको मिलेंगे एंड अदर कैटेगरीज में भी आपको टेम्पलेट्स मिल रहे हैं। इसी प्रकार से नीचे अगर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए फोर टू फाइव स्टेप्स में आप पूरे जो है बिजनेस यहाँ पे बहुत आसानी से लॉन्च कर सकते हैं, ठीक है। आप चलिए चलते हैं ecommerce website बनाने की तरफ। तो पहला स्टेप आपका ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है एंड पहला स्टेप था हमारा कि हम कौन सा प्लेटफॉर्म चूज करेंगे। हम प्लेटफॉर्म चूज कर रहे हैं विक्स डॉट कॉम। सेकंड स्टेप है दोस्तों हमारा कि हम यहाँ पे एक होस्टिंग एंड हम यहाँ पे एक uh, हमारा डोमेन नेम कैसे चूज करेंगे। थर्ड स्टेप रहेगा हमारा टेम्पलेट कैसे चूज करेंगे एंड फोर्थ स्टेप में हम यहाँ पे डिजाइन करना भी सीखेंगे, ठीक है। तो अब चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों हमारा क्रिएट योर स्टोर के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्रिएट योर स्टोर के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके सामने नेक्स्ट स्टेप आएगा और ये स्टेप आएगा दोस्तों आपके सामने साइन अप का। तो सिंपली देखिए दोस्तों यहाँ पे साइन अप करने के ऑप्शन आपके पास, आप अपनी डिटेल डाल के साइन अप कर सकते हो। यहाँ पे कंटिन्यू विद गूगल का ऑप्शन भी आपको दिया गया है, इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, कंटिन्यू विद गूगल करूंगा और मेरे पास एक मेल आईडी है, उसी का मैं यहाँ पे इस्तेमाल अभी कर लेता हूँ फिलहाल के लिए। एंड uh, यहाँ पे देख सकते हैं मैं कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, अब आपके सामने देखिए विक्स डॉट कॉम का जो नेक्स्ट स्टेप है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं हमारे सामने नेक्स्ट स्टेप आ चुका है और नेक्स्ट स्टेप के अंदर यहाँ पे आपके पास और ऑप्शन आ रहा है let's get started, who are you creating a website for. तो यहाँ पे देखिए दोस्तों विक्स डॉट कॉम अब आपसे क्या कर रहा है, कुछ सवाल करेगा। अगर आप चाहें तो इनको स्किप भी कर सकते हैं, यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिख रहा है, बट हम सभी सवालों के जवाब देने की जो कोशिश करेंगे। For myself and my business और फ्रेंड कुछ करके यहाँ पे इस प्रकार से ऑप्शन आ रहा है, तो मैं इसको सिंपली क्लिक करता हूँ। एंड जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने विक्स डॉट का विक्स का जो ए आई है वो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से ओपन हो रहा है, बट मैं इस ए आई का यूज़ नहीं करूँगा। तो मैं यहाँ पे देखिए पीछे बटन पे प्रेस करता हूँ एंड चलिए ठीक है, हम यहाँ पे स्किप बटन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे दोस्तों आप स्किप बटन पे क्लिक करेंगे, हमारा जो सवाल जवाब वाला सिलसिला था वो खत्म हो चुका है। अब यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगा कि दोस्तों what type of website do you want to create, मतलब किस प्रकार की वेबसाइट आप बनाना चाहते हैं ई कॉमर्स में, वो आप चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हमारे पास ऑनलाइन स्टोर वाला ऑप्शन है, तो ऑनलाइन स्टोर हम चूज करेंगे। एंड ऑनलाइन स्टोर में देखिए आपके पास मल्टीपल कैटेगरीज आ रही है, जैसे ऑनलाइन स्टोर के अंदर आप कौन सी कैटेगरीज चूज करेंगे। आ, जैसे मान लो नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं और हम क्या करेंगे, ई कॉमर्स के अंदर हम इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में देखने की कोशिश करेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक्स में कोई हमारे पास है क्या। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स में अभी नहीं है, but we can try accessories store and we can try jewellery stores, ठीक है। तो uh, हम चूज कर रहे हैं यहाँ पे ऑनलाइन एसेसरीज स्टोर, ठीक है। तो उसके ऊपर हमने क्लिक किया एंड यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू बटन पे हमें दोबारा से क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं प्रिपेयरिंग योर डैशबोर्ड, हमारा जो डैशबोर्ड है वो यहाँ पे रेडी हो रहा है और जैसे हमारा डैशबोर्ड रेडी होगा हम यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलेंगे। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों हमारे पास हमारा जो डैशबोर्ड है वो आ रहा है एंड यहाँ पे देख सकते हैं वेलकम टू डैशबोर्ड, यहाँ पे हमारा जो डैशबोर्ड है वो हमारे सामने आ चुका है। अब इस डैशबोर्ड के अंदर देखिए दोस्तों एंटर करने से पहले हमसे विक्स डॉट कॉम फिर से कुछ सवाल करेगा, तो उन सभी सवालों के जवाब हमें देने हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बोला था कि आपको एक डोमेन नेम मिलेगा फ्री वाला, जिसमें आपको कोई पैसा नहीं देना विक्स डॉट कॉम पे, तो वो आपको यहाँ पे मिल रहा है। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों आपको डोमेन नेम कैसे लेना फ्री वाला, वो आपको चूज करना पड़ेगा। जैसे मान लो आप यहाँ पे ले सकते हैं जैसे वॉक्स कार्ट ऑनलाइन वॉक्स कार्ट, ठीक है, मैं यहाँ पे ऑनलाइन वॉक्स कार्ट ले लेता हूँ या वॉक्स कार्ट ही ले लेता हूँ, ठीक है। आपको सबसे पहले स्टोर नेम चूज करना है और उसके बाद दोबारा से कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, do you, do you already have an online store, तो यहाँ मैं I am just starting out ये वाला चूज करना है और दोबारा से कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद देखिए दोस्तों आपसे पूछ रहा है यहाँ पे what kind of product do you want to sell online. तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ रहा है फिजिकल प्रोडक्ट, डिजिटल प्रोडक्ट, यहाँ पे drop shipping product, print on demand products, services. तो हम यहाँ पे चूज करेंगे फिजिकल प्रोडक्ट एंड दोबारा से हम कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए ऑनलाइन स्टोर हमने चूज किया एंड यहाँ पे दोबारा से कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए you are all set, continue to dashboard के ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, हम दोबारा से डैशबोर्ड पे विजिट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला जो स्टेप है वो देखिए यहाँ पे एट स्टेप्स हैं। तो सबसे पहला जो स्टेप है वो है अपडेट योर स्टोर टाइप्स। तो हमारा जो पहला स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है। दूसरा स्टेप है दोस्तों यहाँ पे connect your custom domain name. अगर आप अपना फ्री डोमेन नेम यहाँ पे यूज नहीं करना चाहते हो और, और, और आप यहाँ पे कस्टम डोमेन नेम यूज करना चाहते हो, देन यहाँ पे देखिए वॉक्स का डॉट इन के नाम से आपको डोमेन नेम मिल रहा है, उसको आप यहाँ पे परचेज करके कस्टम डोमेन नेम भी चूज कर सकते हैं। होस्टिंग का आपको कोई चार्ज नहीं देना है विक्स डॉट कॉम को अभी फिलहाल के लिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप आ रहा है आपके सामने यहाँ पे सेटअप योर पेमेंट मेथड। अब देखिए दोस्तों आप, आप इस पे एक बार क्लिक कर दीजिए और जैसे दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे, इस स्टेप को हम एक बार देख लेते हैं थोड़ा सा कि इसमें कौन-कौन से स्टेप्स हैं। तो देखिए दोस्तों आप यहाँ पे पेमेंट मेथड का जो सेटिंग है उसके अंदर एंटर कर चुके हैं और अब यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों आपके पास जो पेमेंट मेथड है वो काफ़ी सारे पेमेंट मेथड है। जैसे सबसे पहला है पेपाल है, उसके बाद रेजर पे है, एयर पे है एंड ईजबज है, कैश फ्री है, काफ़ी सारे पेमेंट मेथड्स हैं। तो आपको करना क्या पड़ेगा देखिए दोस्तों, अगर आप विक्स डॉट कॉम पे अपना खुद का ecommerce website लॉन्च कर रहे हैं एंड यहाँ पे आप पेमेंट रिसीव करना चाहते हैं कस्टमर से डायरेक्ट ऑनलाइन, तो यहाँ पे आपको पेमेंट गेटवे ऐड करना पड़ेगा, जिसमें आपको रेजर पे के साथ अगर पेमेंट गेटवे ऐड करना है तो रेजर पे का अकाउंट आपको यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा अगर आपके पास रेजर पे का अकाउंट है तो। एंड इसके अलावा अगर आपके पास मान लो ईजबज का है तो ईजबज का अकाउंट यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा, कैश फ्री का है तो कैश फ्री का यहाँ पे आपको करना पड़ेगा। तो सबसे पहला स्टेप आपको क्या लेना पड़ेगा इसके अंदर, आपको अपना एक पेमेंट गेटवे ऐड करना पड़ेगा। तो अभी मेरे पास कोई पेमेंट गेटवे नहीं है और जो है मेरे पास वो मेरी वेबसाइट से कनेक्ट हो रखे हैं, तो मैं यहाँ पे कोई भी ऐड नहीं करूंगा, सिंपली आपको कनेक्ट करना है, हो जाएगा बस। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप कौन सा लेना है, नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों यहाँ पे ऐड योर फर्स्ट प्रोडक्ट, जिसमें देखिए दोस्तों आपको करना क्या है, आपका जो प्रोडक्ट है वो ऐड करना पड़ेगा। तो ऐड प्रोडक्ट के ऊपर आप एक बार क्लिक कर दीजिए यहाँ पे एंड जैसे दोस्तों आप ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करेंगे आपका जो प्रोडक्ट ऐड करने वाला जो सिस्टम है वो भी आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप ही के डैशबोर्ड में नीचे कैटलॉग ऑप्शन आ रहा है जिसमें प्रोडक्ट ऑप्शन आ रहा है। तो इस यहाँ पे आप एक नया प्रोडक्ट ऐड कर सकते हो। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपके पास काफी सारे तो देखिए ऑलरेडी प्रोडक्ट दिखाए गए हैं ऐड करके। अगर आपके पास ये जानकारी नहीं है कि आप यहाँ पे किस प्रकार से प्रोडक्ट को ऐड कर सकते हैं, तो इन्हीं प्रोडक्ट्स को आप क्या करेंगे, इन्हीं प्रोडक्ट्स को आप एडिट कर सकते हो और एडिट करके इन प्रोडक्ट्स के जो टाइटल डिस्क्रिप्शन वगैरह है उनको चेंज कर सकते हो। जैसे मैं एडिट प्रोडक्ट पे क्लिक करता हूं और एडिट प्रोडक्ट पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करोगे यहां पे देख सकते हैं ये वाला जो प्रोडक्ट है वो हमारे पास एडिट ऑप्शन आ जाएगा। जैसे मान लो आपके प्रोडक्ट की जो इमेज है वो इमेज यहाँ पे देखिए आप लगा सकते हो। इस इमेज को यहाँ से एडिट कर लीजिएगा और इस इमेज की जगह आप दूसरी इमेज यहाँ पे ऐड कर देना, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे एडिट इमेज पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए दोस्तों पूरा का पूरा एक फोटो स्टूडियो आ चुका है। इसके अंडर एडिट इमेज का ऑप्शन आ रहा है, देखिए इस प्रकार से। अगर आप चाहो तो इस इमेज को रिमूव कर सकते हो और अपनी इमेज यहाँ पे लगा सकते हो अपने प्रोडक्ट की। इसी, इसके बाद यहाँ पे देखिए आपका प्रोडक्ट का कैटेगरी क्या है, उस प्रोडक्ट की कैटेगरी ऐड करनी है आपको। यहाँ पे आपका प्रोडक्ट का नेम चूज करना है आपको, जो भी आपका प्रोडक्ट का नेम है। एंड उसके अलावा यहाँ पे कूपन कोड अगर आप क्रिएट करना चाहते हो तो कूपन क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पे एसईओ की जो भी सेटिंग्स है वो आपको यहाँ पे देखनी है। आपके प्रोडक्ट का जो डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पे ऐड करना है आपको। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे जो फुलफिल्ड सर्विस है वो यहाँ पे ऐड करनी है। जो भी आपका प्रोडक्ट का ब्रांड है वो यहाँ पे ऐड करनी है और एडिशनल जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे आपको ऐड करनी है। उसके बाद नीचे देखिए आपको प्राइसिंग का ऑप्शन दिख रहा है, ऑन सेल रखना है या नहीं रखना वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, कितना डिस्काउंट अभी आप दे रहे हो वो देख सकते हैं। एंड आप यहाँ पे प्राइस भी दिखाना चाहते हैं पर यूनिट तो वो भी आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे प्रोडक्ट ऑप्शंस में आपको और भी प्रोडक्ट ऑप्शंस मिल रहे हैं जिसमें आप क्या-क्या लगाना चाहते हैं, जैसे कलर वगैरह देना चाहते हैं, अलग-अलग कलर्स के आपके पास प्रोडक्ट है, या फिर आप लिस्ट में आप देना चाहते हैं उनकी साइज वगैरह के अनुसार देना चाहते हैं, तो ये ऑप्शंस भी आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास यहाँ पे इन्वेंट्री का ऑप्शन भी दिया गया है कि स्टॉक में है या नहीं है प्रोडक्ट, वो ऑप्शन भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपका प्रोडक्ट से रिलेटेड जितना भी मैनेजमेंट है वो आपको करना पड़ेगा एंड स्टार्टिंग में एक प्रोडक्ट आपको ऐड करना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। एक प्रोडक्ट अगर आपने ऐड कर दिया तो उसके बाद आपका ये वाला जो स्टेप है वो भी कंप्लीट हो जाएगा, ऐड योर फर्स्ट प्रोडक्ट। उसके बाद दोस्तों आता है सेटअप शिपिंग एंड डिलीवरी। तो सेटअप शिपिंग एंड डिलीवरी पे आपको क्लिक करना है and save and continue button पे आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सेव एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे, यहां पे देख सकते हैं आपके पास सेव एंड डिलीवरी वाला जो ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा। तो इसके अंदर देखिए आपको कौन-कौन सी सेटिंग्स करनी है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे मान लो सबसे पहले तो आपकी जो सेटिंग्स है वो ऑलरेडी यहाँ पे हो रखी है। जैसे आप यहाँ पे इंडिया में सेल कर रहे हैं तो इंडिया वाला जो सेटिंग्स है वो आपके पास आ चुका है। आप इंडिया के अंदर आप यहाँ पे फ्री शिपिंग देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते हैं वो आपको डिसाइड करना पड़ेगा। शिपिंग ऑप्शंस में आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप शिपिंग का पैसा लेना चाहते हैं और कितने दिन में आपका प्रोडक्ट डिलीवरी होगा, जैसे मान लो यहाँ पे थ्री टू फाइव डेज में होगा तो थ्री टू फाइव डेज डालेंगे। रेट कितनी है यानी कितना पैसा चार्ज करेंगे वो आप यहाँ पे देख सकते हैं।
एंड उसके अलावा लोकल डिलीवरी सेटिंग्स या पिकअप ऑप्शंस वगैरह सारे के सारे सेटिंग्स यहाँ पे आपको दी गई है, ठीक है। तो इसको भी आप एक बार कंप्लीट कर लीजिएगा एंड ये स्टेप भी आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन दिख जाएगा एंड यहाँ पे मैं आपको बता दूं 3 स्टेप्स अभी समथिंग हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पे ऐड योर फर्स्ट प्रोडक्ट हो चुका है, setup your shipping and delivery complete हो चुकी है, मैंने मेरे अनुसार जो करना था वो कर दिया। अगला स्टेप आता है दोस्तों डिजाइन योर वेबसाइट। तो डिजाइन आपको करनी है अपनी वेबसाइट, तो ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, तो इसके ऊपर कर दीजिए डिजाइन और वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है आपको। एंड अब हम यहाँ पे सीखेंगे कि हमारी वेबसाइट को हम कैसे डिजाइन कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, how would you like to design your website, आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, let's Wix create a site for you, जिसमें आप विक्स को इंफॉर्मेशन देंगे वो आपके लिए क्रिएट कर देगा साइट। एंड सेकंड ऑप्शन है कस्टमाइज ए टेम्पलेट। एंड इसके अंदर हम क्या करेंगे, हमारे लिए एक थीम या फिर एक टेम्पलेट को चूज करेंगे, ठीक है। तो यहां पे हम करेंगे पिक ए टेम्पलेट, और जैसे दोस्तों पिक ए टेम्पलेट के ऊपर हम क्लिक करेंगे, यहां पे देख सकते हैं आपके पास ऑप्शंस आ चुके हैं कि किस प्रकार से आपको अपना एक वेबसाइट लॉन्च करना है या किस प्रकार का आपका टेम्पलेट होना चाहिए। तो जैसे मान लो यहाँ पे ऑनलाइन स्टोर पे मैं क्लिक कर रहा हूँ एंड इलेक्ट्रॉनिक्स पे मान लो मुझे यहाँ पे चूज करना है। तो जैसे मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्लिक किया एंड जैसे मान लो ये वाला जो, जो है मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है टेम्पलेट एंड इस टेम्पलेट को मैं यूज़ करना चाहता हूं, तो सिंपली एडिट बटन पे मैं क्लिक कर दूंगा। जैसे दोस्तों एडिट बटन पे मैं क्लिक करूंगा, ये वाला जो टेम्पलेट है या जो थीम है वो मेरी वेबसाइट में ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो रहा है। और जैसे दोस्तों मेरी वेबसाइट में ये वाला टेम्पलेट या ये वाली थीम इंस्टॉल होगी, अब मेरे पास क्या होगा कि इस वेबसाइट को डिजाइन करने का जो पूरा सिस्टम है या पूरा जो डैशबोर्ड है ना, वो यहाँ पे ओपन होके आएगा। और अब मैं क्या करूंगा, मेरी वेबसाइट को यहाँ पे अपने अनुसार मैं डिजाइन करूंगा। तो चलिए डिजाइन करने का थोड़ा सा जो जानकारी है या जो थोड़ी बहुत डिटेल्स है वो मैं यहाँ पे आपको सिखा देता हूँ एंड मैं आपको बता देता हूँ कि किस प्रकार से विक्स डॉट कॉम पे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपनी ecommerce website को बना के लॉन्च कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं फाइनली हमारा जो वेबसाइट है ई कॉमर्स वाला, उसके अंदर जो हमने टेम्पलेट चूज किया है वो इंस्टॉल हो चुका है। एंड अभी आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमने टेम्पलेट चूज किया है वो किस प्रकार से दिख रहा है और हम अगर यहाँ पे हमारी ecommerce website बनाएंगे तो वो किस प्रकार से यहाँ पे दिखेगी वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो काफी खूबसूरत वाला जो टेम्पलेट है वो हमें मिला है और ये वाले बिल्कुल फ्री वेबसाइट है, कोई आपको चार्ज नहीं देना पड़ेगा इस चीज का, ठीक है। अब हम इस वेबसाइट को डिजाइन कैसे कर सकते हैं step by step drag and drop करके, वो मैं आपको दिखा देता हूं एंड थोड़ी बहुत मैं आपको एडिट करके भी दिखा देता हूं ताकि आप इसको डिजाइन कर पाएं।
देखिए, सबसे पहले तो अगर आपको इस वेबसाइट को डिजाइन करना है तो मैं आपको इसका जो डैशबोर्ड है वो समझा देता हूं ताकि आप उसको डिजाइन कर पाएं। सबसे पहले तो अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे देखिए इसका साइड मेन्यू दिख रहा है, जिसके अंदर आपको कोई एलिमेंट्स ऐड करना है तो एलिमेंट्स यहाँ से ऐड कर सकते हो। एलिमेंट्स में क्या-क्या आता है वो आप इस बटन पे प्रेस करना और आपको पता चल जाएगा। जैसे एलिमेंट्स में मान लो आप टेक्स्ट ऐड करना चाहते हो तो टेक्स्ट यहाँ से ऑप्शन मिल जाएंगे आपको। इमेज ऐड करना चाहते हो तो इमेज ऑप्शन भी मिल जाएगा। बटन्स वगैरह है, यहाँ पे बॉक्स वगैरह आपको दिया गया है। गैलरी आप ऐड करना चाहते हो गैलरी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आपको मेन्यू वगैरह ऐड करना है, कॉन्टैक्ट फॉर्म ऐड करना है, वीडियोज़ वगैरह है, यहाँ पे सोशल है, पेमेंट्स है, लि-, लिस्ट वगैरह है, वो सारे के सारे जो है आपको यहाँ पे एलिमेंट्स में ऑलरेडी मिल जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आता है, सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको। एंड सेकंड ऑप्शन में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा वो आप इस बटन पे क्लिक करके देख लीजिएगा कि इसमें आपको क्या-क्या मिलेगा। एंड सेकंड ऑप्शन में है आपके पास ऐड सेक्शन। ऐड सेक्शन में देखिए दोस्तों आपके पास है वेलकम है, अबाउट अस है, गैलरी है, टीम है, कॉन्टैक्ट अस है, फ्यूचर है, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे मिलेगी। इस पे क्लिक करोगे तो देखिए ऑटोमेटिकली आपको बना हुआ मिलेगा सब कुछ, ठीक है। तो बस इनको आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। उसके बाद इस, देखिए दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आ, आता है आपके पास में, नेक्स्ट ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और नेक्स्ट ऑप्शन क्या है वो एक बार हम देख लेते हैं। ये थोड़ा स्लो चल रहा है तो इस चीज़ का ध्यान रखना, आ, थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि इसका जो डैशबोर्ड है वो काफ़ी हैवी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट है आपके पास साइट पेजेस और मेन्यू। जो भी आपकी वेबसाइट है उसका जो मेन्यू है वो यहाँ से आप मैनेज कर सकते हो। मान लो आपको किसी भी पेज को डिलीट करना है तो देखिए यहाँ पे थ्री डॉट्स दिख रहा है और मैं इस पेज को हाइड करना चाहता हूँ या फिर इस पेज को मैं डिलीट करना चाहता हूँ, उसका ऑप्शन यहाँ पे आपको दिया गया है। अगर आप किसी भी पेज को ड्रैग एंड ड्रॉप करके ऊपर नीचे करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको उसका भी ऑप्शन दिया गया है, बहुत आसानी से ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं आप। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों आपके पास में, इस पे भी एक बार क्लिक करके देख लीजिएगा कि ने-, नेक्स्ट ऑप्शन कौन सा है। इसके अलावा इन सभी ऑप्शन को आप देख लीजिएगा कि कौन-कौन से ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं। बट मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि यहां पे आपको साइड में पूरा का पूरा मेन्यू दिखेगा जिससे आप अपनी वेबसाइट को बहुत आसानी से मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, जैसे मान लो आपकी वेबसाइट है, आपकी वेबसाइट को कैसे डिजाइन करना है वो सारी डिटेल अब मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूं। तो सबसे पहले दोस्तों मान लो हमें ये वाला जो हेडर मेन्यू है, आ, वो डिजाइन करना है, तो इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे और इसके ऊपर दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे मान लो ये वाला जो टेक्स्ट है वो आपको ऐड करना है। तो जैसे, अ, free shipping for order, अ, अबव फिफ्टी डॉलर, तो आप इसको चेंज करना चाहते हो तो जैसे मान लो फाइव हंड्रेड डॉलर कर सकते हैं और इसको आप बस दो बार क्लिक करने के बाद ही यहाँ पे आप इसको चेंज कर सकते हैं। जैसे free shipping in all India, जैसे मुझे ये लिखना था तो मैंने ये लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे अबाउट अस है, कॉल अस है, तो जैसे मान लो मुझे कॉल वाला जो है नंबर चेंज करना है तो जैसे मान लीजिए कॉल अस में मैंने क्लिक किया एंड इसको मैं दो बार टैप करूंगा तो यहाँ पे देखिए नंबर एडिट करने का जो पूरा ऑप्शन है वो मेरे पास आ चुका है।
तो इस तरीके से आप इसको बस बहुत आसानी से ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। मान लो आपका ये लोगो है, आपको लोगो चेंज करना है तो यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए एडिट टेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब एडिट टेक्स्ट का ऑप्शन आ चुका है, मैं यहाँ पे चूज कर लेता हूँ जैसे वॉक्स कार्ट, ठीक है। तो ये देखिए वॉक्स कार्ट इस तरीके से आपका लोगो चेंज हो गया। उसके बाद देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ भी चेंजेस करना है वो बहुत आसानी से कर सकते हैं। मान लो आपको यहाँ पे इस, इसको चेंज करना है तो जैसे इस पे दो बार आप क्लिक करोगे एंड यहाँ पे लिख सकते हो वॉक्स कार्ट, ठीक है। ये देखिए इस प्रकार से आपको बटन चेंज करना है, बटन पे दो बार क्लिक करो, बटन की पूरी डिटेल आ चुकी है। शॉप नाउ चेंज करना है, यहाँ पे आपको देखिए लेआउट चेंज करना है, यहाँ पे डिजाइन चेंज करनी है, यहाँ पे एनिमेशन चेंज करना है, सब कुछ यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों अगर आप मान लो ये वाला जो इमेज है, ये वाला जो स्लाइडर इमेज है, इस स्लाइडर इमेज को आप चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए इस स्लाइडर इमेज को भी बहुत आसानी से चेंज कर सकते हो। दो बार मैंने क्लिक किया और यहाँ पे देखिए स्लाइडर वन आ चुका है, स्लाइडर टू, स्लाइडर थ्री। मान लो मैं यहाँ पे स्लाइडर वन को डिलीट करना चाहता हूं तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से इसको बहुत आसानी से डिलीट किया जा सकता है। एंड स्लाइडर टू को अगर आप चेंज करना चाहते हो या इसको डुप्लीकेट करना चाहते हो तो यहाँ पे ऑप्शन इसको भी दिए गए हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे ऐड न्यू स्लाइड का ऑप्शन भी आपको दिया गया है। इसी प्रकार से अगर आप इसको एडिट करना चाहते हो, चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए चेंज स्लाइड बैकग्राउंड ये वाला ऑप्शन आपको दिया गया है, जिसकी मदद से आप अपनी इमेज को बहुत आसानी से चेंज कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको इन टेक्स्ट वगैरह को चेंज करना है तो इन टेक्स्ट के ऊपर दो बार आप क्लिक करोगे तो बहुत आसानी से इनको चेंज कर सकते हो। जैसे मान लो यहाँ पे देखिए ए बी सी डी में कुछ यहाँ पे इस तरीके से डालूंगा तो यहाँ पे बहुत आसानी से चेंज कर सकते हो। तो आपको जो भी यहाँ पे टेक्स्ट लिखना है जिस भी प्रोडक्ट के अनुसार, यहाँ पे पहले तो आपको प्रोडक्ट की इमेज लगानी पड़ेगी और फिर उस प्रोडक्ट का जो भी डिस्काउंट वगैरह है, जो भी इस प्रोडक्ट का ब्रांड वगैरह है, जो भी आप ऑफर वगैरह दे रहे हैं, वो डिटेल आपको यहाँ पे डालनी पड़ेगी। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आप अपनी डिटेल डाल दीजिएगा, जैसे फ्री शिपिंग दे रहे हो, लोएस्ट प्राइस गारंटी दे रहे हो, ट्वेंटी फोर सेवन सपोर्ट दे रहे हो, वो सारी डिटेल आपको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके डालनी है। इसी प्रकार से यहाँ पे आपको इस सेक्शन को चेंज करना है तो इस सेक्शन के ऊपर भी आप दो बार क्लिक कर देना और ये जो पूरी गैलरी है या पूरा जो सेक्शन है वो चेंज करने का देखिए यहाँ पे आपके पास पूरी सेटिंग्स आ रही है। तो इसको भी आप बहुत आसानी से ड्रैग एंड ड्रॉप करके चेंज कर सकते हैं। ये देखिए पूरा का पूरा जो ऑप्शन है वो आपके पास आ चुका है यहाँ पे। तो मेरे कहने का मतलब है कि अगर आप विक्स डॉट कॉम के ऊपर अपनी ecommerce website लॉन्च कर रहे हो ना, तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, बस ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। बस दो बार आपको क्लिक करना है और दो बार क्लिक करते ही आप किसी भी टेक्स्ट को बहुत आसानी से, किसी भी इमेज को बहुत आसानी से चेंज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। चेंज बैकग्राउंड या फिर इसके ऊपर क्लिक करोगे ये टेक्स्ट एडिट होने का ऑप्शन आ चुका है। उसके बाद नीचे आप स्क्रॉल डाउन करना और जो आपका फुटर है, फुटर का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे दिया गया है। जैसे मान लो आपको स्टोर लोकेशन दी गई है, इसको आप चेंज करना चाहते हो, दो बार क्लिक करना और यहाँ पे देखिए आप अपने अनुसार एड्रेस डाल सकते हो। देखिए इस तरीके से बहुत आसान है। इसके बाद यहाँ पे अगर आपको कस्टमर सपोर्ट में कोई भी चेंजेस करना है कर सकते हो, इस पर करना है चेंजेस कर सकते हो, चेंज बैकग्राउंड है, मैनेज कॉलम्स है, सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको बड़ी आसानी से दिए गए हैं। तो देखिए विक्स डॉट कॉम की वेबसाइट को एडिट करना बहुत बड़ा टास्क नहीं है। विक्स डॉट कॉम की वेबसाइट को आप, आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके एडिट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको कुछ भी नया ऐड करना है तो देखिए ऐड एलिमेंट्स पे जाओ एंड यहाँ पे नया ऐड करने के लिए यहाँ पे आपको काफी सारे ऑप्शंस दिए गए हैं जिनमें आप कुछ भी ऐड करना चाहो तो आप बहुत आसानी से ऐड कर सकते हो। ठीक है, फाइनली दोस्तों अगर आप इस वेबसाइट को लॉन्च करना चाहते हो तो देखिए यहाँ पे आपको पब्लिश ऑप्शन दिया गया है, तो पब्लिश ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और जैसे दोस्तों आप पब्लिश ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपकी जो वेबसाइट है वो यहाँ पे पब्लिक हो जाएगी। ये देखिए वेबसाइट पब्लिश हो चुकी है एंड यहाँ पे आपका जो वेबसाइट का यूआरएल है वो भी आ चुका है। विजिट वेबसाइट के ऊपर एक बार आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप विजिट वेबसाइट पे क्लिक करेंगे आपकी वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो इस तरीके से देखिए आप विक्स डॉट कॉम पे एक ecommerce website को बहुत आसानी से लॉन्च कर सकते हैं। नेक्स्ट 10 टू 20 मिनट्स में थोड़ा टाइम तो आपको देना पड़ेगा। एंड मैं आपको एक चीज बता दूं दोस्तों, यहां पे आपको मैंने विक्स डॉट कॉम पे एक पूरी वेबसाइट बनाना नहीं बताया बिकॉज उसमें कई घंटों लग जाते, बट मैंने आपको ऊपर से बहुत सारी चीजें बता दी हैं, काफी सारा डाउट क्लियर कर दिया गया है, कर दिया मैंने। एंड यस, अगर आप इस पर थोड़ा टाइम स्पेंड करोगे, अपना थोड़ा टाइम लगाओगे तो आप एक अच्छी वेबसाइट इस पर बना सकते हो विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट। और जब आपको लगता है कि आपका ecommerce business चल गया है तो उसके बाद आप चाहो तो इसी को डोमेन नेम कनेक्ट करके इसको प्रो प्लान में कन्वर्ट कर लीजिएगा। अपग्रेड ऑप्शन यहाँ पे आपको दिया गया है। अपग्रेड करने के बाद आप इस business को, वेबसाइट को चला सकते हैं और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा आपको इन फ्यूचर। ठीक है, तो आई थिंक दोस्तों आपको ecommerce website कैसे लॉन्च करना फ्री में वो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आपने कंप्लीट देखा होगा और आपने स्टेप बाय स्टेप ये भी सीख लिया होगा कि अपने ऑनलाइन बिजनेस के लिए आप एक फ्री वेबसाइट को कैसे बना सकते हैं। अगर दोस्तों आपने पूरा वीडियो देखा है, अभी भी आपको कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, आपको कुछ भी सवाल करना है, प्लीज कमेंट बॉक्स में जाना और आपके जो भी सवाल है वो आप टाइप करना। मैं और मेरी टीम आपके सभी सवालों के जवाब देने की जरूर कोशिश करेंगे। इसके अलावा एक इस वीडियो में एक और आपसे बात शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों देखिए, मेरा नाम राहुल है, मैं एक डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट हूं। जयपुर राजस्थान के अंदर मेरी खुद की डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है। अगर आप एक एंटरप्रेन्योर है, बिजनेसमैन है, आपके पास कोई बिजनेस है और उसके लिए आप कम कॉस्ट में बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग सर्विस चाहते हैं तो आप हमारी टीम को कॉल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा, यहां पे भी आपको साइड में नंबर दिख रहा है, आप हमारी टीम से बात कर सकते हो और अपने बिजनेस के लिए आप वेबसाइट डिजाइनिंग की, एसईओ की, पीपीसी की, गूगल एड्स की, फेसबुक मार्केटिंग की और बहुत सारी डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज आप कम कॉस्ट में ले सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए आप हमें इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं।
तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद करता हूं आपने वीडियो को पूरा देखा होगा और आपने सीख लिया होगा कि किस प्रकार से एक ecommerce website को लॉन्च किया जाता है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूं दोस्तों आपको नए वीडियो में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ। आज की इस वीडियो को पूरा देखने के लिए मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।